ओम गण गणपतये नमहा स्री गुरुदे वदत्त नमस्कार मित्रों प्रॉफिट 666 चैनल में आपका श्वागत है कैसे हो आप आशा करती हूँ कि आप जरूर कुशल मंगल हूँगे मित्रों, आज इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे चमतकारी शाबर रोग नाशक मंत्र के बारे में बताने जा रही हूँ जिसे सिर्फ तीन बार बोलने से हर प्रकार के बदंदर्द याने की बॉड़ी पैन से आराम मिलता है इस मंत्र की खास बात यह है कि यहाँ एक सिध्ध रोग नाशक मंत्र है इसलिए इस पर सिध्धी हासिल करने की अवशक्ता नहीं है और कोई भी बदंदर्द से पेडित व्यक्ती खुद पर या अपने किसी भी प्रियजन पर इसका प्रयोग कर सकता है अगर आपको यह वीडियो पसंद आ जाएगा तो कृपया सस्क्राइब करना मत भूलिए और तुरंट नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें इस सिध्धरोग नाशक मत्र को बोलने से शरीर के किसी भी अंग में होने वाले दर्द और पीडा से यह जैसे की सरदर्द, हात पेरों का दर्द, आँख, नाख, कान का दर्द, छाती या कमर का दर्द, भुखार में होने वाला बदन दर्द या अन्य किसी भी प्रकार के बदन दर्द से मुक्ति पाई जा सकती है अब मैं आपको इस मंत्र के विधी के बारे में बताने जा रही हूँ गुरुपया ध्यान से सुनिए विधी अत्यनता सरल और आसान है और इसका प्रयोग कोई भी व्यक्ति बिना परेशानी से कर सकता है इस मंत्र से किसी भी प्रकार की पुजा विधी जुड़ी हुई नहीं है और इसका प्रयोग किसी भी दिन और किसी भी समय किया जा सकता है साधक को सिर्फ एक चुटकी भर नमक अपने हाथ में लेना है और आगे बताए हुवे शाबर रोग नाशक मंत्र को सिर्फ तीन भार पूलना है ऐसा करने से नमक मंत्र की शक्ति से अभी मंत्रित हो जाएगा फिर उस मंत्र अभी मंत्रित नमक को मरीज को खिलाने के लिए देना है अगर साधक खुद बदन दर्च से पीडित है तो उसे खुद यह नमक खाना है अब मैं आपको मंत्र सुनाने जा रही हूँ मंत्र इस प्रकार से है ध्यान से सुमिने उस पार आती बुढिया छुवारी तिसके कांधे पई सरकी पिटारी कौन शरबान सुशर कुपोरा शर समान अमुक के अंग की पीर लोटी फिरे तो उसके कलेजे तीर इश्वर महादेव की दुहाई चलो मंत्र इश्वरी वाचा मंत्र फिर से सुनिये उस पार आती बुढिया छुवारी तिसके कांधे पई सरकी पिटारी कौन शरबान सुशर कुपोरा शर समान अमुक के अंग की पीर लोटी फिरे तो उसके कलेजे तीर इश्वर महादेव की दुहाई चलो मंत्र इश्वरी वाचा मंत्र में अमुक इस थान पर मरीज का नाम लेना है अगर साधक खुद मरीज है तो उसे खुद का नाम लेना है एक चेज का जरूर ध्यान रखे कि अपनी दवाईया और डॉक्टरी इलाज के साथ-साथ इस बदंदर नाशक मंत्र का प्रयोग करे इस वीडियो की अंग्रेजी आर्टिकल की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है अगर आपको हमारा चैनल पसंद आ गया हो तो कुरुपया सस्क्राइब करना मत भूलिए प्रभू सबका कल्यान करेंगे